नमस्कार दोस्तों, Satya Vachan बाइबल अध्ययन के इस प्रसारण में आप सबका एक बार पुनः स्वागत है। प्रिय दर्शकों, परमेश्वर का धन्यवाद हो कि हम धीरे-धीरे करके व्यवस्था विवरण के अध्ययन के अंतिम भाग तक पहुंच गए हैं। आज आप देखेंगे कि परमेश्वर मूसा की सेवा समाप्त करके इसराइल के लिए एक नए अगुवे को नियुक्त करता है, वह जो परमेश्वर का चुना हुआ था। परमेश्वर की सेवकाई में एक अगुआ केवल परमेश्वर के द्वारा चुना जाना चाहिए। संसार में लोग अपने तरीके से चुनाव करके, भाई भतीजावाद के द्वारा सिफारिश करके और ना जाने कितने प्रकार से अगुए को चुनते हैं, पर सेवकाई में सिर्फ परमेश्वर द्वारा अगुए का चुनाव होना चाहिए। परमेश्वर ने यहोशू को चुना और मूसा के द्वारा उसने उसे बुलाया। आप देखेंगे कि परमेश्वर मूसा को सारी बातें बताते हैं कि किस प्रकार इस्राएली वचन और आज्ञा को तोड़कर गलत मार्ग में चले जाएंगे। ये तब की बात है जब वे अभी कनान में प्रवेश भी नहीं किए थे। परमेश्वर अपने भक्तों पर सारी बातों को प्रकट करते हैं। तब परमेश्वर की आज्ञा अनुसार मूसा एक गीत लिखकर सभी बातों को सारी इसराइल के लोगों को चेताता है कि परमेश्वर की आज्ञा क्या है। परमेश्वर की आज्ञा के अनुसार मूसा इसराइल के सारे गोत्रों को आशीर्वाद देता है और उन्हें पुनः सब कुछ याद दिलाता है कि परमेश्वर के साथ चलते रहना उन्हें चाहिए। इसके बाद भी आप पाते हैं कि वे परमेश्वर से विमुख हो गए। तो चलिए दोस्तों, भावनाओं से भरे हुए इस अध्ययन में आगे बढ़ते हैं और उससे पहले परमेश्वर की महिमा करते हैं।
आज हम अध्याय 22 में देखेंगे मूसा का गीत। मूसा का गीत एक महान गीत है। वास्तव में यह महिमा भरा गीत है। समूचे इसराइल देश को इसे सीखना था। यह मानो एक राष्ट्रीय गान के समान था। ये एक गीत था जिसे स्वयं परमेश्वर ने इन्हें दिया था। प्रत्येक इस्राएली को यह गीत सीखना था और अपने बच्चों को भी सिखाना था। जैसे कि मैंने पहले ही बताने की कोशिश की है कि संगीत किसी भी देश के लिए एक महत्वपूर्ण सत्य है। किसी ने इस प्रकार से कहा है कि मुझे परवाह नहीं कि देश का कानून किसने लिखा है, परंतु मुझे इस देश का संगीत लिखने दो। दूसरे शब्दों में गीतों का कानून से अधिक प्रभाव होता है। अगर यह सत्य है तो हम एक दुखद समय में जी रहे हैं। आज का वर्तमान संगीत इस स्तर तक नीचे गिर चुका है कि बिल्कुल डर लगने लगता है। आइए हम देखें सुनने की बुलाहट। मूसा के गीत की चार प्रथम पंक्तियां परिचय है। लिखा है व्यवस्था विवरण बत्तीस के एक में, हे आकाश कान लगा कि मैं बोलूं और हे पृथ्वी मेरे मुंह की बातें सुन। परमेश्वर ने स्वर्ग और पृथ्वी को अपनी गवाही देने के लिए बुलाया है कि ये वे स्थितियां हैं जिसमें वे इसराइल को रखेगा।
जब वह तैयार था कि वह इस्राएलियों को देश से बाहर निकालकर न्याय करें, यशायाह ने भी इस तरह की बुलाहट को दर्ज किया है। कुछ इस तरह यशायाह के पुस्तक का आरंभ होता है, आमोस के पुत्र यशायाह का दर्शन, जिसको उसने यहूदा और यरूशलेम के विषय में उज्जियाह, योताम, आहाज और हिजकिय्याह नाम यहूदा के राजाओं के दिनों में पाया। हे स्वर्ग सुन और हे पृथ्वी कान लगा, क्योंकि यहोवा कहता है, मैंने बाल बच्चों का पालन पोषण किया और उनको बढ़ाया भी, परंतु उन्होंने मुझसे बलवा किया। जब परमेश्वर ने इसराइल को देश में रखा तो उसने स्वर्ग और पृथ्वी को गवाह बनाया। जब सात सौ वर्षों के बाद वह उन्हें देश से बाहर निकालने पर था, उसने फिर स्वर्ग और पृथ्वी को गवाह बनाया। परमेश्वर ने यह सब कुछ किसी कोने में नहीं किया, उन्हें देश से बाहर निकालकर वह न्याय कर रहा था। व्यवस्था विवरण बत्तीस के दो में लिखा है, मेरा उपदेश मेह के समान बरसेगा और मेरी बातें ओस के समान टपकेंगी, जैसे कि हरी घास पर झीसी और पौधों पर झड़ियां। इसी प्रकार परमेश्वर का वचन है। भजनकार कहता है, वह सूखी घास पर ओस की बूंदों की बारिश की तरह आ जाएगा और इस तरह जैसे भूमि पर आसमान से बारिश होती है। भजन संहिता बहत्तर के छह में लिखा है, वह घास की खूंटी पर बरसने वाले मेह और भूमि सींचने वाली झाड़ियों के समान होगा। मैं इस बात को पसंद करता हूँ। डॉलस टेक्सास में एक सेविका थी जिसने अपने प्रेमी को खो दिया था। उसने अपने पादरी पासवान को बताया कि अब मैं इस पंक्ति के अर्थ को समझती हूँ। वह एक सूखी और प्यासी थी और प्रभु का वचन बारिश के समान उसके पास आया था। इसी तरह प्रभु का वचन हमारे पास आना चाहिए। परमेश्वर चाहता है कि उसका वचन कुछ इसी तरह हमारे जीवन में आए और हमारे दिलों में बस जाए। व्यवस्था विवरण बत्तीस के तीन में लिखा है, मैं तो यहोवा नाम का प्रचार करूंगा, तुम अपने परमेश्वर की महिमा को मानो। हमारे साहित्य में आज कितना परमेश्वर के बारे में लिखा होता है या उसके बारे में कितना कहा जाता है जो अच्छा होता है, आमतौर पर उसके नाम को लिया भी नहीं जाता है। अगर लिया भी जाता है तो व्यर्थ में लिया जाता है। व्यवस्था विवरण बत्तीस के चार में लिखा है, वह चट्टान है, उसका काम खरा और उसकी सारी गति न्याय की है। वह सच्चा ईश्वर है, उसमें कुटिलता नहीं, वह धर्मी और सीधा है। यह गीत चट्टान के विषय में है। आप इस चट्टान शब्द को देखें जिसका इस्तेमाल लगभग सात बार किया गया है। प्रभु यीशु मसीह को भी चट्टान कहा गया है। मसीह कोने के सिरे का पत्थर है।
पहला पतरस की पत्री दो अध्याय के छह पद में लिखा है, इस कारण पवित्र शास्त्र में भी आया है कि देखो, मैं सिय्योन में कोने के सिरे का चुना हुआ और बहुमूल्य पत्थर धरता हूँ, और जो कोई उस पर विश्वास करेगा वह किसी रीति से लज्जित नहीं होगा, उसका कार्य सिद्ध है। यह कितना अद्भुत गीत है जो परमेश्वर की महिमा को बताता है और आज हमारे द्वारा महिमा पा रहा है। आगे हम देखते हैं, परमेश्वर की दया अनुग्रह के बदले सारा देश बुरा करता है। व्यवस्था विवरण बत्तीस अध्याय उसके पांच और छह पद में लिखा है, परंतु इसी जाति के लोग टेढ़े और तिरछे हैं, ये बिगड़ गए, ये उसके पुत्र नहीं, यह उनका कलंक है। हे मूढ़ और निर्बुद्धि लोगों, क्या तुम यहोवा को यह बदला देते हो? क्या वह तेरा पिता नहीं है जिसने तुमको मोल लिया है? उसने तुमको बनाया और स्थिर भी किया है। परमेश्वर इसराइल का पिता था। सृष्टि के कारण उन्होंने छुटकारे की बात नहीं की थी। एक तरह से देखा जाए तो परमेश्वर सारी मानव जाति का पिता है। जब परमेश्वर ने आदम को बनाया था तो वह परमेश्वर का बेटा कहलाया था, लेकिन आदम ने पाप किया। उसके बाद आदम का वंश परमेश्वर का बेटा नहीं कहलाया, जब तक कि वे प्रभु यीशु पर विश्वास करके या करने के द्वारा परमेश्वर के संतान नहीं बन गए। संपूर्ण मानव जाति की एक कृत्रिम तस्वीर है मूर्ख लोग। आगे देखेंगे यहोवा की भलाई। अब हमारे पास परमेश्वर की भलाई का बहुत ही खूबसूरत पद्यांश है, पद सात से चौदह में। व्यवस्था विवरण की पुस्तक बत्तीस अध्याय उसके सात से नौ पद में हम पढ़ते हैं, प्राचीन काल के दिनों को स्मरण करो, पीढ़ी पीढ़ी के वर्षों को विचारो, अपने बाप से पूछो और वह तुमको बताएगा, अपने वृद्ध लोगों से प्रश्न करो और वे तुझसे कह देंगे। जब परम प्रधान ने एक एक जाति को निज निज भाग बांट दिया और आदमियों को अलग अलग बसाया, तब उसने देश देश के लोगों की सीमाएं इसराइलियों की गिनती के अनुसार ठहराई, क्योंकि यहोवा का अंश उसकी प्रजा है, याकूब उसका नपा हुआ निज भाग है। पृथ्वी के राष्ट्र इसराइलियों की गिनती के अनुसार आंके गए हैं। दूसरे शब्दों में, जितने राष्ट्र एक दूसरे से जुड़े हैं वे सब इसराइलियों की गिनती के अनुसार रखे गए हैं। यह एक महान बात है जिसका अध्ययन आज हमें करना चाहिए। व्यवस्था विवरण बत्तीस के दस में लिखा है, उसने उसको जंगल में और सुनसान और गरजने वाले से भरी हुई मरुभूमि में पाया। उसने उसके चारों ओर रहकर उसकी रक्षा की और अपनी आंख की पुतली के समान उसकी सुधि रखी। लगभग चालीस वर्षों तक जंगल के बीच परमेश्वर ने उस खतरनाक जंगल के बीच में अपने लोगों की अगुवाई की और संभाल कर रखा। क्यों? वे उसकी आंख के तारे थे। और यह कितना सुंदर चित्रण है।
अब हमारे पास वचन का एक बहुत सुंदर प्रकाशन है। व्यवस्था विवरण बत्तीस अध्याय उसके ग्यारह और बारह पद में लिखा है, जैसे उकाब अपने घोंसले को हिला हिलाकर अपने बच्चों के ऊपर मंडलाता है, वैसे ही उसने अपने पंख फैलाकर उसको अपने परों पर उठा लिया। यहोवा अकेला ही उसकी अगुवाई करता रहा और उसके संग कोई पराया देवता ना था। एक ऐसा समय होता है कि जब बाज के बच्चे अपने पंखों को फैलाना नहीं चाहते हैं, वे घोंसले के अंदर ही रहना चाहते हैं। वे चाहते हैं कि उनके माता-पिता उनके लिए खाने पीने की व्यवस्था करें, वे रात में उनकी देखभाल करें। एक समय ऐसा भी होता है जब बाज अपने बच्चों को धक्का देते हैं ताकि वे उड़ना सीख सकें। मान लीजिए कि वे अच्छे से नहीं उड़ पाते हैं और बाज जब इस बात को पहचान लेते हैं तो वह झपट कर अपने बच्चे को तुरंत ही पकड़ लेते हैं और चट्टान पर बैठा कर उन्हें कुछ दिन और खिलाते हैं ताकि वे अच्छे से उड़ सकें, और इसी तरह वे उन्हें फिर से धक्का देते हैं ताकि वे उड़ना सीख सकें। इसी तरह जो परमेश्वर के होते हैं वह उन पर दृष्टि रखता है। परमेश्वर बहुत बार हमें घोंसले से बाहर निकालता है, इसलिए नहीं कि वह हमसे प्रेम नहीं करता, बल्कि वह चाहता है कि हम उड़ना सीखें। वह चाहता है कि हम उसके लिए जीना सीखें, उसमें मजबूत बनें। यह परमेश्वर की भलाइयों का एक अद्भुत मिश्रण है। राष्ट्र का परमेश्वर के विरोध हो जाना लिखा है व्यवस्था विवरण बत्तीस के पंद्रह में, परंतु यशूरून मोटा होकर लात मारने लगा तो मोटा और हृष्ट-पुष्ट हो गया और चर्बी से छा गया है। तब उसने अपने सृजनहार ईश्वर को तज दिया और अपने उद्धार मूल चट्टान को तुच्छ जाना। यशूरून इसराइल का एक और नाम है। यशूरून मोटा हो गया था और घुड़की मारने लगा था। यही एक तस्वीर है जो हम आज मसीहों में पाते हैं और इनमें कितने शिकायत करने वाले लोग हैं। इनमें मसीही लोग शामिल हैं। वे मोटे हो गए थे, अर्थात समृद्ध हो गए थे। वे अब अपनी चट्टान पर ध्यान लगाना आवश्यक नहीं समझते थे। व्यवस्था विवरण बत्तीस उसके सोलह से अठारह में आगे हम पढ़ते हैं, उन्होंने पराये देवताओं को मानकर उसमें जलन उपजाई और घृणित कर्म करके उसको रिस दिलाई। उन्होंने पिशाचों के लिए जो ईश्वर न थे बलि चढ़ाए और उनके लिए वे अनजाने देवता थे। वे तो नए नए देवता थे जो थोड़े ही दिन से प्रकट हुए थे और जिनसे उनके पुरखा कभी डरे नहीं। जिस चट्टान से तू उत्पन्न हुआ उसको तू भूल गया और ईश्वर जिससे तेरी उत्पत्ति हुई उसको भी तू भूल गया है। हम देखते हैं इसराइलियों पर परमेश्वर का न्याय। व्यवस्था विवरण बत्तीस उसके उन्नीस और बीस पद में लिखा है, इन बातों को देखकर यहोवा ने उन्हें तुच्छ जाना, क्योंकि उसके बेटे बेटियों ने उसे रिस दिलाई थी। तब उसने कहा, मैं उनसे अपना मुख छिपा लूंगा और देखूंगा कि उनका अंत कैसा होगा, क्योंकि इस जाति के लोग बहुत टेढ़े हैं और धोखा देने वाले पुत्र हैं।
परमेश्वर ने कहा कि वह अपने को इन लोगों से स्वयं को छिपा लेगा, वह स्वयं को उन पर प्रकट नहीं करेगा। आगे देखते हैं परमेश्वर की अपने लोगों के लिए प्यास। व्यवस्था विवरण बत्तीस अध्याय उसके 26 और 27 में लिखा है, मैंने कहा था कि मैं उनको दूर दूर से तितर बितर करूँगा और मनुष्यों में से उनका स्मरण तक मिटा डालूँगा, परंतु मुझे शत्रुओं की छेड़छाड़ का डर था। ऐसा न हो कि द्रोही इसको उल्टा समझकर यह कहने लगे कि हम अपने ही बाहुबल से प्रबल हुए और यह सब यहोवा से नहीं हुआ। परमेश्वर ने कहा वह अपने लोगों को बिखरा देगा। क्या यह उनके शत्रुओं के लिए भय का कारण न था? वह कहता है, मैं अपने लोगों का नुकसान नहीं होने दूँगा, उन्हें नष्ट नहीं होने दूँगा। जब उनके शत्रु उनसे अजीब व्यवहार करेंगे और जब तक वे यह न कहें कि हमने अपने बल से यह किया है, प्रभु ने यह नहीं किया। व्यवस्था विवरण बत्तीस उसके 28 से 31 पद में लिखा है, यह जाति युक्तिहीन तो है और इनमें समझ है ही नहीं। भला होता है कि ये बुद्धिमान होते कि इसको समझ लेते और अपने अंत का विचार करते, यदि उनकी चट्टान ही उनको न बेच देती और यहोवा उनको दूसरों के हाथ में न कर देता, तो यह क्यों कर हो सकता कि उनके हजार का पीछा एक मनुष्य करता और उनके दस हजार को दो मनुष्य भगा देते। क्योंकि जैसी हमारी चट्टान है वैसी उनकी चट्टान नहीं है, चाहे हमारे शत्रु ही क्यों ना न्यायी हो। यहाँ हमारे पास क्या तस्वीर है? परमेश्वर अपने लोगों के लिए प्यासा है। वह उनका छुटकारा करना चाहता है, वह उनको बचाना चाहता है। इसराइल के अन्य राष्ट्र भी आशीष पाएँगे। अंत के भाग में गीत में बताया गया है कि इसराइल के साथ अन्य राष्ट्र भी आशीष पाएँगे। व्यवस्था विवरण बत्तीस उसके तैंतालीस पद में लिखा है, हे जाति जाति के लोगों, उसकी प्रजा के साथ आनंद मनाओ, क्योंकि वह अपने दासों के लहू का पलटा लेगा और अपने द्रोहियों को बदला देगा और अपने देश और अपनी प्रजा के पाप के लिए प्रायश्चित देगा। उस महिमापूर्ण पंक्तियों के साथ मूसा अपने गीत का समापन करता है। आगे हम देखते हैं व्यवस्था विवरण बत्तीस अध्याय के पैंतालीस पद में लिखा है, जब मूसा ये सब वचन सब इस्राएलियों से कह चुका। तब हम देखते हैं अंतिम प्रोत्साहन। व्यवस्था विवरण बत्तीस उसके छियालीस और सैंतालीस पद में लिखा है, तब उसने उनसे कहा, जितनी बातें मैं आज तुमसे चिता कर कहता हूँ उन सब पर अपना अपना मन लगाओ और उनके अर्थात इस व्यवस्था की सारी बातों के मानने में चौकसी करने की आज्ञा अपने बच्चों को दो, क्योंकि यह तुम्हारे लिए व्यर्थ काम नहीं परंतु तुम्हारा जीवन ही है। और ऐसा करने से उस देश में तुम्हारी आयु के दिन बहुत होंगे, जिसके अधिकारी होने को तुम यरदन पार जा रहे हो। पुनः यह बताया गया है कि आज्ञाकारिता के आधार पर ही वे देश में बसे रहेंगे। आगे लिखा है व्यवस्था विवरण बत्तीस उसके अड़तालीस से बावन पद में, फिर उसी दिन यहोवा ने मूसा से कहा, उस अबारीम पहाड़ की नबो नामक चोटी पर जो मोआब देश में यरीहो के सामने है, चढ़कर कनान देश जिसे मैं इस्राएलियों की निज भूमि कर देता हूँ उसको देख ले। तब जैसे तेरा भाई हारून होर पहाड़ पर मरकर अपने लोगों में मिल गया, वैसा ही तू इस पहाड़ पर चढ़कर मर जाएगा और अपने लोगों में मिल जाएगा। इसका कारण यह है कि सीन जंगल में कादेश के मरीबा नामक सोते पर तुम दोनों ने मेरा अपराध किया, क्योंकि तुमने इस्राएलियों के मध्य में मुझे पवित्र न ठहराया। इसलिए वह देश जो मैं इस्राएलियों को देता हूँ तू अपने सामने देख लेगा, परंतु वहाँ जाने न पाएगा। मूसा व्यवस्था का प्रतिनिधि था, व्यवस्था देने वाला, और प्रतिज्ञा के देश में वह प्रवेश नहीं कर सका। रूढ़िवादिता वास्तव में एक रुकावट है। व्यवस्था के द्वारा पाप उजागर होता है, उसे मिटाया नहीं जा सकता। व्यवस्था के द्वारा उद्धार नहीं है। व्यवस्था के द्वारा तो स्वयं मूसा भी प्रतिज्ञा के देश में नहीं जा सका। व्यवस्था के द्वारा हम उस स्थान पर नहीं पहुँच सकते जहाँ हमारे लिए आशीष है। यहाँ पर अध्याय बत्तीस समाप्त होता है और अब हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ते हुए अध्याय तैंतीस में आते हैं, जिसका विषय है मूसा के द्वारा गोत्रों को आशीष। अंतिम सामूहिक कार्य जो मूसा ने अपनी मृत्यु से पहले किया वह ये था कि उसने अपने लोगों को गोत्रों में एकत्रित किया और हर एक को आशीष दी। व्यवस्था विवरण तैंतीस के एक में लिखा है, जो आशीर्वाद परमेश्वर के जन मूसा ने अपनी मृत्यु से पहले इस्राएलियों को दिया वह यह है। देखते हैं, उसने रूबेन से शुरुआत की। व्यवस्था विवरण तैंतीस के छह में लिखा है, रूबेन न मरे वरन जीवित रहे, तो भी उसके यहाँ के मनुष्य थोड़े हों। मूसा ने प्रार्थना की कि इस्राएल में रूबेन कभी न मरे। आगे हम देखेंगे व्यवस्था विवरण तैंतीस के सात पद में, और यहूदा पर यह आशीर्वाद हुआ जो मूसा ने कहा, हे यहोवा, तू यहूदा की सुन और उसे उसके लोगों के पास पहुंचा। वह अपने लिए आप अपने हाथों से लड़ा और तू ही उसके द्रोहियों के विरुद्ध उसका सहायक हो। यहूदा एक शाही गोत्र है जिसमें से मसीहा पैदा होगा। व्यवस्था विवरण तैंतीस उसके आठ, दस और ग्यारह में लिखा है, फिर लेवी के विषय में उसने कहा, तेरे तुम्मीम और उरीम तेरे भक्त के पास हैं, जिसको तूने मस्सा में परख लिया और जिसके साथ मरीबा नाम सोते पर तेरा वाद विवाद हुआ। वे याकूब को तेरे नियम और इस्राएल को तेरी व्यवस्था सिखाएँगे और तेरे आगे धूप और तेरी वेदी पर सर्वांग पशु को होम बलि करेंगे। हे यहोवा, उसकी संपत्ति पर आशीष दे और उसके हाथों की सेवा को ग्रहण कर। उसके विरोधियों और बैरियों की कमर पर ऐसा मार कि वे फिर न उठ सकें।
हारून के परिवार में याजकों के द्वारा इस गोत्र का आदर किया जाता था। उन्हें यह सौभाग्य मिला था कि वे व्यवस्था को पढ़ा सकें। लेवी के द्वारा देश आशीषित होंगे। एप्रैम और मनस्से जो यूसुफ के गोत्र हैं, उनसे इसराइल को आशीष मिलेगी। चौबीस पद में एक रुचिकर आशीष है। आइए देखें, व्यवस्था विवरण तैंतीस अध्याय के चौबीस पद में लिखा है, फिर आशेर के विषय में उसने कहा, आशेर पुत्रों के विषय में आशीष पाए, वह अपने भाइयों में प्रिय रहे और अपना पांव तेल में डुबोए। यह एक रुचिकर बात है कि सालों पहले आशेर के राज्य से होकर तेल की पाइपलाइन उत्तर के राज्यों में गई। यह संभव है कि पाइपलाइन खुल गई हो। व्यवस्था विवरण तैंतीस उसके छब्बीस से उनतीस में लिखा है, हे यशूरून, ईश्वर के तुल्य और कोई नहीं है। वह तेरी सहायता करने को आकाश पर और अपना प्रताप दिखाता हुआ आकाश मंडल पर सवार होकर चलता है। अनादि परमेश्वर तेरा गृहधाम है और नीचे सनातन भुजाएं हैं। वह शत्रुओं को तेरे सामने से निकाल देता और कहता है, उनको सत्यानाश कर दे, और इसराइल निडर बसा रहता है। अन्न और नए दाखमधु के देश में याकूब का सोता अकेला ही रहता है और उसके ऊपर के आकाश से ओस पड़ा करती है। हे इसराइल, तू क्या ही धन्य है। हे यहोवा से उद्धार पाई हुई प्रजा, तेरे तुल्य कौन है? वह तो तेरी सहायता के लिए ढाल और तेरे प्रताप के लिए तलवार है। तेरे शत्रु तुझे सराहेंगे और तो उनके ऊंचे स्थानों को रौंदेगा। ओह, सिर्फ यदि इसराइल ने परमेश्वर का कहा माना होता तो सब सच होता। मित्रों, यहाँ पर अध्याय तैंतीस समाप्त होता है और हम अपने अध्ययन के क्रम में आखिरी अध्याय चौंतीस में आते हैं, जिसमें हम देखेंगे मूसा की एकांत में अनजानी मृत्यु। एक प्रश्न उठता है कि क्या मूसा ने अपनी मृत्यु के बारे में स्वयं लिखा? हो सकता है। प्रभु ने उसे बता दिया था कि वह मरने वाला है। कई महान लोग विश्वास करते हैं कि यह अंतिम भाग यहोशू की पुस्तक का है। यह निश्चित रूप से हो सकता है क्योंकि आरंभ की पुस्तक में कोई विभाजन नहीं था, जिस तरह आज हमारे पास उपलब्ध है। पुराना नियम पत्रों पर लिखा गया था, इसलिए यह वास्तव में यहोशू के पुस्तक का आरंभिक हो सकता है। व्यवस्था विवरण चौंतीस अध्याय उसके एक से छह पद में हम आगे देखते हैं। फिर मूसा मोआब के अराबा से नबो पहाड़ पर, जो पिसगा की एक चोटी और यरीहो के सामने है, चढ़ गया और यहोवा ने उसको दान तक का गिलाद नाम सारा देश और नप्ताली तक का सारा देश और एप्रैम और मनश्शे का देश और पश्चिम के समुद्र तक का यहूदा का सारा देश और दक्षिण देश और सोअर तक की यरीहो नामक खजूर वाले नगर की तराई, यह सब दिखाया।
तब यहोवा ने उससे कहा, जिस देश के विषय में मैंने अब्राहम, इसहाक और याकूब से शपथ खाकर कहा था कि मैं इसे तेरे वंश को दूँगा, वह यही है। मैंने इसको तुझे साक्षात दिखला दिया है, परंतु तू पार होकर वहाँ जाने न पाएगा। तब यहोवा के कहने के अनुसार उसका दास मूसा वहीं मोआब देश में मर गया और उसने उसे मोआब के देश में बेतपोर के सामने एक तराई में मिट्टी दी और आज के दिन तक कोई नहीं जानता कि उसकी कब्र कहाँ है। क्या यह अंतिम भाग अनजाना है? क्योंकि मूसा का मृतकों में से जिलाया जाना था, उसने प्रतिज्ञा के देश में जाना था। आपको याद होगा, जब प्रभु यीशु रूपांतरित हो गए थे तब उसके सम्मुख पहाड़ पर मूसा और एलिय्याह भी दिखाई दिए थे और प्रभु यीशु आने वाले मृत्यु के बारे में बातें कर रहे थे। तो आप देखेंगे कि किस तरह मूसा प्रतिज्ञा के देश में प्रवेश कर चुका था। व्यवस्था मूसा को देश में नहीं ले सकी, परंतु यीशु मसीह ने उसे अंदर ले लिया। व्यवस्था विवरण 34 के 7 और 8 पद में लिखा है, मूसा अपनी मृत्यु के समय 120 वर्ष का था, परंतु न तो उसकी आँखें धुंधली पड़ी और न उसका पौरुष घटा था। और इस्राएली मोआब के अराबा में मूसा के लिए 30 दिन तक रोते रहे। तब मूसा के लिए रोने और विलाप करने के दिन पूरे हुए। मित्रों, क्या आपने कभी सोचा क्यों उसकी कब्र को छुपाया गया? बात बिल्कुल साफ है। शैतान कभी नहीं चाहता था कि मूसा रूपांतरण के पहाड़ पर दिखाई दे। परमेश्वर ने ही मूसा के अंतिम संस्कार की सेवकाई की। यद्यपि हमें लग सकता है कि स्वयं की ये मूसा की एकाग्र मृत्यु है। अनुवाद ऐसा हुआ है कि परमेश्वर ने उसे चुनकर सुला दिया। यह एक बहुत अच्छा विचार है। प्रभु ने उसे चुना और मूसा को सुला दिया। यह किस प्रकार की तस्वीर हमारे सामने आती है? यह एक दुखद शब्दों के साथ समापन है कि हमें व्यवस्था विवरण की पुस्तक को बंद करना पड़ा है, परंतु हम यहोशू की पुस्तक में इस्राएलियों के साथ प्रतिज्ञा के देश में जाएँगे। मित्रों, आज यहाँ पर व्यवस्था विवरण की पुस्तक का समापन होता है और मुझे विश्वास है कि इस अध्ययन के द्वारा आपने अपने जीवन में अवश्य ही आत्मिक लाभ प्राप्त किया है।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
दोस्तों, आज हमने परमेश्वर के एक सच्चे सेवक की मृत्यु के द्वारा अद्भुत संदेश प्राप्त किया। भजन संहिता 116 अध्याय उसके 15 में लिखा है कि यहोवा के भक्तों की मृत्यु उसकी दृष्टि में अनमोल है। अब वो समय आ गया था कि मूसा अपनी सेवकाई पूरी करके परमेश्वर के साथ जा मिले। पर वचन क्यों कहता है कि यहोवा के भक्तों की मृत्यु अनमोल है? क्योंकि मनुष्य का अंतिम लक्ष्य यह ही है कि अपने परमेश्वर से जा मिले। मूसा के जीवन में वो पल आ गया था कि वो अपने पिता से जा मिले। जीवन भर जो काम उसने किया था उसका अंत आ चुका था। जीवन का संघर्ष समाप्त होने वाला था। संसार के सारे कष्टों से उसे अब छुटकारा मिलने वाला था। और उसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि मूसा परमेश्वर के साथ मिलने वाला था। इस सेवक के जीवन की विडंबना यह थी कि जो जीवन भर इसराइल की प्रजा की अगुवाई करके उन्हें कनान के द्वार तक लेके आया, उसे प्रवेश करने नहीं मिला। दोस्तों, एक सेवक का जीवन लोगों के लिए होता है। मूसा उसका सटीक उदाहरण है। हम संसार के आनंद के लिए नहीं हैं, ये बात यहाँ पर साबित होती है। परमेश्वर हमें सेवा में किसी उद्देश्य से बुलाता है और बहुत सी बार एक सेवक और उसका परिवार कष्टों और मुसीबतों से गुजरता है परमेश्वर की सेवा के लिए। पर दोस्तों, सेवा का सुख इस बात में है कि हम परमेश्वर के साथ हैं। हमारे लिए मुकुट और आनंद संसार में नहीं पर परमेश्वर के राज्य में है, उसके साथ मिलने में है। और इससे बड़ी बात क्या होगी कि स्वयं परमेश्वर ने मूसा को मिट्टी दी और उसकी मृत्यु के बाद वह सदा के लिए परमेश्वर के साथ हो लिया। मूसा जीवन भर परमेश्वर के साथ साथ चलता रहा और जीवन के बाद भी परमेश्वर के साथ जा मिला। इससे आशीषित जीवन किसी और का नहीं हो सकता। दोस्तों, मूसा का जीवन हमारे लिए एक आदर्श है कि हम भी ऐसा जीवन जिए, जिंदगी के साथ भी और जिंदगी के बाद भी परमेश्वर के साथ बने रहना। पौलुस फिलिप्पियों की पत्री पहले अध्याय 21 पद में कहता है कि मेरे लिए जीना मसीह है और मर जाना लाभ है। मूसा ने एक ऐसा जीवन जिया, चेलों ने एक ऐसा जीवन जिया, बहुत से सेवकों ने भी ऐसा जीवन जिया। दोस्तों, अब आपकी बारी है, मेरी बारी है। क्या आप मूसा के समान जीवन जीना चाहते हैं? यदि हाँ, तो आइए हम मिलकर प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद देते हैं प्रभु कि आपने व्यवस्था विवरण की इस पुस्तक के द्वारा अपनी बातों को, अपनी आज्ञाओं को।
और मूल रूप से प्रभु जी आपने मूसा के जीवन से एक अद्भुत संदेश हमें दिया कि ये समर्पण का जीवन आपके साथ चलते रहना, जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी हमारे लिए, लोगों के लिए आशीष का कारण हो सकता है। प्रभु हम धन्यवाद देते हैं कि आपने इस बात को भी सिखाया कि हम जो सेवा में हैं, आपके लोग हैं प्रभु, हमारे लिए आनंद और मुकुट, हमारे लिए आनंद और मुकुट स्वर्ग में है और इस संसार में हमें कष्ट, दुख और क्लेश का सामना करना है। हमारी सहायता करें, विशेष तौर पर हमारे दर्शकों की सहायता करें कि हम इस जीवन को आदर्श मानकर, हमारे मसीह के जीवन को आदर्श मानकर संघर्ष के जीवन में विश्वास योग्यता बनाए रखें और सब बातों में आपको महिमा दें। अनुग्रह करें पिता कि हम जीवन में भी आपके साथ बने रहें और जीवन के बाद भी प्रभु आदर मिले कि आपके साथ होने पाए। महिमा और प्रशंसा सब कुछ आपको देते हुए इस विनती को यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। प्रिय मित्रों, आज हमारे व्यवस्था विवरण का अध्ययन समाप्त होता है। अगले प्रसारण से हम नई पुस्तक यहोशू की पुस्तक के साथ अपने अध्ययन को आरंभ करेंगे। तब तक इन वचनों पर मनन करते रहें और नए अध्ययन को आरंभ करने के लिए प्रार्थना में परमेश्वर से मांगते रहें। तब तक के लिए प्रभु आप सबों को बहुतायत से आशीष प्रदान करें। धन्यवाद।